Hello my dear friends, welcome to IFS। और जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, आज का हमारा सेशन रहेगा CUET chemistry syllabus, जो कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट है फॉर पीजी 2022 केमिस्ट्री का सिलेबस क्या होगा, आज के सेशन में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इनऑर्गेनिक का सिलेबस क्या है, फिजिकल का सिलेबस क्या है, ऑर्गेनिक का सिलेबस क्या है, डिटेल में हम बात करने वाले हैं। इस CUET PG 2022 के अंडर जो 43 यूनिवर्सिटीज आते हैं जिसमें आप मास्टर कर सकते हैं थ्रू दिस एग्जाम, तो इसका एग्जैक्ट सिलेबस क्या है जानने की कोशिश करते हैं। स्टार्ट करते हैं इनऑर्गेनिक से। तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप देख सकते हो, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में फर्स्ट टॉपिक रहेगा एटॉमिक स्ट्रक्चर, और एटॉमिक स्ट्रक्चर के रिलेटेड जो भी सब टॉपिक्स है, जैसे कि क्वांटम नंबर क्या होता है, shape of S P D orbitals. Next आप देखिए केमिकल बॉन्डिंग, केमिकल बॉन्डिंग में वीबीटी यहाँ पे गिवन है, valence bond theory, as well as यहाँ पे पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में देखिए atomic radii, ionic radii, periodic trends, ionization energy, electronegativity के रिलेटेड आपके क्या रहेंगे, क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट आप बात करेंगे तो 4 नंबर का जो टॉपिक है इसमें देखिए acid base and non aqueous solvent, acid base as well as non aqueous solvent, जिसमें जो भी सॉल्वेंट सिस्टम क्या है, Arrhenius concept, Bronsted Lowry concept of acid base, ये पूरा पार्ट रहेगा। एस ब्लॉक एलिमेंट में ग्रुप 1, ग्रुप 2, जो भी हमारे अल्कली और अल्कलाइन अर्थ मेटल है इसके रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। पी ब्लॉक में देखिए first P block element A जिसमें 13 एंड 14 मतलब बोरॉन फैमिली इंक्लूड है। पी ब्लॉक एलिमेंट बी में देखिए 15, 16, 17 and chemistry of noble gases मतलब जीरो ग्रुप और एटीन ग्रुप एलिमेंट के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, तो उसका पूरा सिलेबस यहाँ पे गिवन है। बोरॉन क्या है, डाइबोरेंस क्या है, हायर बोरेंस क्या है, क्लस्टर्स क्या है, इसके रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट आप देखोगे सिंपली टॉपिक नंबर 9 में देखिए chemistry of the element of first transition series, मतलब थ्री डी सीरीज जो है scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, जो हमारी थ्री डी सीरीज है उसके रिलेटेड डिटेल में यहाँ पे क्या रहेंगे, क्वेश्चन रहेंगे डी ब्लॉक एलिमेंट के बेसिस पे। नेक्स्ट आप देखिए कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के रिलेटेड भी यहाँ पे कोऑर्डिनेशन थ्योरी जो रहते हैं, कॉर्नर की थ्योरी जो है इसके रिलेटेड भी क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका सिलेबस ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन जो इनऑर्गेनिक का पार्ट है, मतलब यहाँ पे रिएक्शन मैकेनिज्म वाला पार्ट जो है कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री के अंडर इसमें गिवन है। Chemistry of lanthanides element, lanthanide, actinide मतलब एफ ब्लॉक की बात हो रही है, मतलब पीरियोडिक टेबल के एस ब्लॉक भी है, पी ब्लॉक भी है, D block as well as F block element भी आपके सिलेबस में इंक्लूड है। लैंथेनाइड के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि मैंने अभी अभी बताया कि chemistry of element of second and third transition series, मतलब three D, four D, five D series आपके सिलेबस में इंक्लूड है। इसका मतलब पूरा डी ब्लॉक का डिटेल में सिलेबस आपके इस एग्जाम के लिए गिवन है। केमिस्ट्री ऑफ एक्टिनाइड, जैसे हमने पहले ही बता दिया कि लैंथेनाइड, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, वैसे एक्टिनाइड के रिलेटेड आपके क्या रहेंगे क्वेश्चन रहेंगे, मतलब एफ ब्लॉक की यहाँ पे बात हो रही है। Ionic solid and metal ligand bond and its transition metal complex, तो मेटल लिगैंड बॉन्ड क्या है, सीएफटी यहाँ पे रहेगी, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए splitting pattern of d orbital, d orbital का स्प्लिटिंग कैसे होता है, जैसे टी टू जी ई जी, इसके related CFSE crystal field stabilization energy, ऐसे आपका जो इंपॉर्टेंट पार्ट है metal ligand bonding and transition metal complex इस इनऑर्गेनिक के सिलेबस में इंक्लूड है। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट आप देखिए 17 नंबर का जो टॉपिक है वो बायो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, हम इनऑर्गेनिक की ही बात कर रहे हैं। बायो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप देख सकते हो ओवरव्यू है, मतलब सिंपली यहाँ पे अगर क्वेश्चन बनता है तो मेटल कौन से है या फिर oxygen storage, oxygen transfer as well as electron storage transfer, इसके रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। इनऑर्गेनिक सॉलिड स्टेट केमिस्ट्री, ये भी सिलेबस आपके इनऑर्गेनिक सेशन में इंक्लूड है, जिसमें डिफेक्ट्स देखेंगे, फंकल डिफेक्ट क्या है, शॉटकी डिफेक्ट क्या है, ये भी यहाँ पे इंक्लूड है। नेक्स्ट आप देखोगे organometallic chemistry, organometallic chemistry OMC one of the most important topic. तो ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री में देखिए EAN rule as well as 18 electron rule क्या है, और यहाँ पे कुछ कॉम्प्लेक्स दिए, मतलब मेटल कार्बोनिल कंपाउंड दिए, NiCO by four, tetrahedral होगा, स्क्वायर प्लेनर होगा, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, कोऑर्डिनेशन नंबर 5 6, ऐसे हमारे पास polynuclear metal carbonyl cluster given है। उसके रिएक्शन भी यहाँ पे गिवन है, मतलब what is mean by oxidative addition, reductive elimination, one one migration, one two migration, beta hydride elimination, ऐसे रिएक्शन मैकेनिज्म का पार्ट जो ऑर्गेनोमेटेलिक का है सिलेबस में इंक्लूड है। नेक्स्ट अगर हम देखेंगे तो ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सिलेबस थोड़ा सा आप देख सकते हो कितना सिलेबस है। तो 20 नंबर का जो टॉपिक है electronic spectra and transition metal complex, मतलब इन्होंने सब टॉपिक करके दिए। ये पूरा पार्ट जो है coordination chemistry as well as organometallic के अंडर का है, लेकिन उन्होंने सब टॉपिक करके दिए हैं, इसलिए हमें सिलेबस थोड़ा सा वास्ट लग रहा है। अगर एक स्टेटमेंट में देते पी ब्लॉक एलिमेंट तो उसमें 13, 14, 15, 16 सभी ग्रुप आ जाते, है ना। तो थोड़ा सा उन्होंने जो है सिलेबस को इलेबरेट किया है। नेक्स्ट देखिए इंडस्ट्रियल मेथड्स के बारे में भी यहाँ पे बात हो रही है। नेक्स्ट Symmetry and term symbol, symmetry and term symbol ये भी आप देख सकते हो। टर्म सिंबल हमें फाइंड आउट करने हैं, what is the ground state term symbol, है ना, मल्टीप्लिसिटी क्या है, उसके रिलेटेड आपको कोई कॉम्प्लेक्स देगा और उसका ग्राउंड स्टेट टर्म सिंबल क्या है, इसके रिलेटेड क्वेश्चन है। सिमेट्री एलिमेंट में देखिए centre of inversion, rotational axis, plane of symmetry, मतलब सिमेट्री के रिलेटेड अगर टी शेप ज्योमेट्री है और लिगेंड सिमिलर है तो टी शेप हमारा है, जो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल तीन हमारे पास बॉन्ड पेयर है, दो लोन पेयर है और तीनों लिगेंड सेम है, तो पॉइंट ग्रुप क्या होगा, जैसे कि सी टू वी, तो पॉइंट ग्रुप के related symmetry and term symbol भी यहाँ पे। Magnetic properties of transition metal complex, तो पैरामैग्नेटिक क्या है, डायामैग्नेटिक क्या है, फेरोमैग्नेटिक क्या है, इसके रिलेटेड आपको क्या रहेगा, एक कॉम्प्लेक्स गिवन रहेगा और उसका मैग्नेटिक मोमेंटम कैलकुलेट करना है, या फिर मैग्नेटिज्म, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक इस सिलेबस में इंक्लूड है। नेक्स्ट आप देखोगे लास्ट के तीन टॉपिक्स, जैसे कि सिलेक्टेड टॉपिक्स नैनो केमिस्ट्री के रिलेटेड कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स है, सॉलिड एसिड क्या होते हैं उसके रिलेटेड है, इनऑर्गेनिक पॉलीमर भी यहाँ पे इंक्लूड है सिलेबस में, इनऑर्गेनिक पॉलीमर के रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसे गिवन है। थर्मोडायनेमिक एंड काइनेटिक जो हमारे मेटल कॉम्प्लेक्स है उसके रिलेटेड क्वेश्चन है, thermodynamics and kinetics aspect of a metal complex, मतलब कॉम्प्लेक्स गिवन है उसके थर्मोडायनेमिक एंड काइनेटिक एस्पेक्ट क्या है, इसके रिलेटेड भी आपको सिलेबस गिवन है। नेक्स्ट आप देखोगे ये था पूरा हमारा सिलेबस इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ये पूरे सब टॉपिक वाइज सिलेबस हमने डिस्कस किया। अब बात आती है फिजिकल केमिस्ट्री। फिजिकल केमिस्ट्री में फर्स्ट टॉपिक दे मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट, मतलब बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक के आपके ग्रेजुएशन लेवल का सिलेबस यहाँ पे इंक्लूड है। और अगर और भी स्पेसिफाई करें तो इलेवन ट्वेल्थ से लेकर ग्रेजुएशन लेवल का, प्लस टू से लेकर हमारे ग्रेजुएशन लेवल का सिलेबस आपके CUET PG 2022 में इंक्लूड है। नेक्स्ट गैसियस स्टेट, उसमें आप देख सकते हैं गैसियस स्टेट के रिलेटेड सब टॉपिक गिवन है, ठीक है। नेक्स्ट आप देखोगे थर्ड पॉइंट क्या है, केमिकल काइनेटिक्स रेट रिएक्शन। जैसे केमिकल काइनेटिक्स में रेट कैलकुलेट करना है, है ना, फर्स्ट ऑर्डर क्या है, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन क्या है, है ना। नेक्स्ट आप देखोगे थर्मोडायनेमिक्स, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, thermodynamics one of the most important topic. Thermodynamic terms जैसे सिस्टम क्या है, सराउंडिंग क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, एंडोथर्मिक रिएक्शन है, इसके रिलेटेड क्वेश्चन, एंट्रोपी, एंथैल्पी, है ना, इसके रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहेंगे। थर्मोडायनेमिक्स के बाद अगर हम बात करें फिफ्थ नंबर का टॉपिक क्या है, सॉल्यूशन। सॉल्यूशन के related dilute solution and colligative properties ये सिलेबस में इंक्लूड है, है ना, जिसमें राउल्ट्स लॉ आपको दिखाई देगा। राउल्ट्स लॉ के रिलेटेड जियोट्रॉपिक, अजियोट्रॉपिक, ऐसा पार्ट सभी इंक्लूड रहेगा। नेक्स्ट आप देखोगे liquid state and application, liquid state भी है जिस जैसे सॉलिड स्टेट भी होगा, लिक्विड स्टेट एंड इसका एप्लीकेशन क्या है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे सब टॉपिक भी यहाँ पे गिवन है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट आप देखोगे thermodynamics of second law of thermodynamics, तो सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स जैसे फर्स्ट लॉ था वैसे सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स होगा, उसके related entropy changes in ideal gas, ऐसे सब टॉपिक भी गिवन हो गए। थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, तो सेकंड लॉ है एज वेल एज यहाँ पे गिवन है थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, है ना। गिब्स फंक्शन क्या है, जी हेल्महोल्ट्ज फंक्शन क्या है, ए, इसके रिलेटेड आपके क्वेश्चन रहेंगे। Spontaneous reaction, non spontaneous reaction, ये पूरा पार्ट थर्मोडायनेमिक्स के अंदर आपको सिलेबस में इंक्लूड किया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें केमिकल इक्विलिब्रियम, केमिकल इक्विलिब्रियम का भी पार्ट आपके सिलेबस में गिवन है। केमिकल इक्विलिब्रियम के रिलेटेड रिएक्शन क्या है, isotherm, isochoric, isobaric, isothermal reaction, ये पूरा पार्ट केमिकल इक्विलिब्रियम के अंडर गिवन है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे फेज इक्विलिब्रियम, फेज इक्विलिब्रियम के भी पूरे पॉइंट्स और कुछ एग्जांपल भी दिए, NaCl, NH2, तो ऐसे एक जो है कॉम्प्लेक्स भी कुछ गिवन है उसका फेज इक्विलिब्रियम के रिलेटेड फेज डायग्राम, जैसे वाटर सिस्टम है तो फेज डायग्राम के रिलेटेड आपके क्या रहेंगे question. Electrochemistry again one of the most important topic, electrochemistry, और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में भी आप देख सकते हो उसके सब टॉपिक यहाँ पे गिवन है, है ना। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उसके सब टॉपिक्स भी यहाँ पे गिवन है। कंडक्टिमेट्रिक टाइट्रेशन रहे, कुछ भी आपके जो कंडक्टेंस कैलकुलेट करना है वो पूरा पार्ट जो है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंडर रहेगा। Solid state chemistry, solid state chemistry के भी यहाँ पे लैटिसेस क्या है, है ना, उसके रिलेटेड आपका क्वेश्चन, यूनिट सेल क्या है, लॉ ऑफ क्रिस्टलोग्राफी क्या है, इसके रिलेटेड आपके क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट क्या है, कोलाइडल, यहाँ पे ध्यान से देखिए कोलाइडल स्टेट मतलब कोलाइडल केमिस्ट्री फोम क्या होता है, है ना, कोलाइडल केमिस्ट्री के रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन है। Next quantum, quantum again very very important topic, quantum के रिलेटेड भी आपके एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन रहेंगे। वन डी बॉक्स है, वन डायमेंशनल बॉक्स है, स्कॉडेंजर वेव इक्वेशन है, उसके related thermodynamic sorry quantum chemistry का सिलेबस इंक्लूड रहेगा। नेक्स्ट इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री फिर से गिवन है, जैसे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मैंने पहले बताया वैसे ही यहाँ पे इलेबरेट करके दिया है, सोलिबिलिटी प्रोडक्ट के रिलेटेड है, तो पूरा एक पार्ट आप देख सकते हो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंडर है। मतलब उन्होंने थोड़ा सा जो सिलेबस है उसे इलेबरेट करके दिया है ताकि बच्चे जो है आसानी से समझ सके कि कौन से पॉइंट पे हमें अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पे देखिए ईएमएफ भी गिवन है, application, EMF of cell, electromotive force. Next देखिए 15 नंबर का टॉपिक है मोलिकुलर स्ट्रक्चर। तो मोलिकुलर स्ट्रक्चर भी आपके syllabus में इंक्लूड है। Nuclear chemistry and molecular structure and molecular spectra. Molecular spectra में आप देखिए मैक्सवेल बोल्ट्जमन कांस्टेंट, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पार्ट होगा। Maxwell and Boltzmann constant, Born Oppenheimer of oxygen approximation, तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट था। नेक्स्ट आप देखिए फोटो केमिस्ट्री। फोटो केमिस्ट्री के रिलेटेड जो हमारे फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट है वो पूरा फोटो केमिस्ट्री का, फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट यहाँ पे इंक्लूड है। नेक्स्ट आप देखिए स्पेक्ट्रोस्कोपी, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। स्पेक्ट्रोस्कोपी के रिलेटेड जो सब टॉपिक यहाँ पे गिवन है, हार्मोनिक ऑसिलेटर क्या होता है, वो पूरा पार्ट यहाँ पे गिवन रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ये पूरा पार्ट जो हमने डिस्कस किया वो था फिजिकल केमिस्ट्री। तो इनऑर्गेनिक हमने डिस्कस किया, फिजिकल केमिस्ट्री हमने डिस्कस किया, और इसके स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो वीडियो पॉज करके, क्योंकि थोड़ा सा लेंदी सिलेबस है, इसलिए मैं थोड़ा सा शॉर्ट में आपको टॉपिक के नाम और उसके अंदर जो पॉइंट्स है वो कवर कर रहा हूं। जैसे कि यहाँ पे देखिए ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में देखिए structure and bonding, hybridization of CC bond length, है ना, तो definition, examples of van der Waals interaction क्या होता है, रेजोनेंस क्या है, हाइपर कॉन्जुगेशन, इंडक्टिव इफेक्ट। मतलब हम अगर बात करें स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग में जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जैसे कि electronic effect, inductive effect, resonance effect, hyper conjugation effect, जो भी इफेक्ट्स है इसके अंडर गिवन है। फंडामेंटल ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मतलब फिर से वही GOC, general organic chemistry, which covers fundamental concept of vast field of organic chemistry. Organic के वास्ट फील्ड में से फंडामेंटल कॉन्सेप्ट कवर करने का जो पार्ट है उसे हम जीओसी कहते हैं। तो इसमें भी आप देख सकते हैं सिंपली बॉन्ड ब्रेकिंग कैसे होगा। बॉन्ड ब्रेकिंग में आप देखोगे homolysis, heterolytic bond cleavage, types of organic reaction, addition, elimination, substitution, rearrangement reaction, ये पूरा पार्ट जो है गिवन है। रिएक्टिव इंटरमीडिएट आप देख सकते हो, carbocation, carbanion, carbon free radical, carbene, nitrene, arynes. तो ये रिएक्टिव इंटरमीडिएट का पार्ट भी आपका फंडामेंटल ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंडर कवर किया है। नेक्स्ट आप देखोगे यहाँ पे अल्किन्स एंड साइक्लो अल्केन्स, इसका मतलब ये जो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर वाला पार्ट है अल्केन्स का, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड का, इसका मीनिंग ये इलेवन स्टैंडर्ड का, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का सिलेबस है। अल्काइल एंड अराइल हैलाइड्स मतलब S N one S N two reaction की बात हो रही है। Alkyl halide reacts with base और react with nucleophile, formation of inversion configuration in S N two reaction, 50-50 product in S N one reaction, मतलब अल्किल हैलाइड के रिलेटेड यहाँ पे एस एन वन यहाँ पे गिवन भी है। देखो S N one S N two, nucleophilic substitution, unimolecular bimolecular reaction इस अलीन अल्किल हैलाइड के अंदर कवर की जाएगी। नेक्स्ट आप देखेंगे अल्कीन्स मतलब double bond, dienes and अल्काइंस, मतलब double bond and triple bond के रिलेटेड यहाँ पे बात हो रही है। तो hydroboration reaction, Markovnikov addition, anti Markovnikov addition होती है। हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन कैसे होते हैं उसके रिलेटेड यहाँ पे बात हो रही है। Physical properties and relative stability of alkenes, alkenes की स्टेबिलिटी क्या है, अगर alpha hydrogen increases then stability of alkenes also increases, मतलब हाइपर कॉन्जुगेशन जितना ज्यादा रहेगा उतना डबल बॉन्ड हमारा स्टेबल रहेगा। It means that more substituted double bond क्या है, स्टेबल है। अगर वन वन थ्री ब्यूटाडाइन की बात करें तो यहाँ पे डील्स अल्डर रिएक्शन है, मतलब पेरिसाइक्लिक का थोड़ा बहुत part, four plus two cycloaddition reaction. Next अगर हम देखें तो stereo chemistry of organic compound, तो न्यूमन प्रोजेक्शन क्या है, फिशर प्रोजेक्शन क्या है, सॉहर्स प्रोजेक्शन क्या है, optical isomerism, optical active compound, inactive compound, when we pass plane polarized light तो रोटेशन है नहीं है, RNS nomenclature, enantiomer, diastereomer, constitutional isomer, conformational isomer, इसके रिलेटेड पूरा पार्ट जो है स्टीरियो केमिस्ट्री में कवर होगा। कायरल सेंटर क्या है, असिमेट्रिक सेंटर क्या है, अरेन्स एंड एरोमेटिसिटी, मतलब एरोमेटिक कंपाउंड है, नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड है, होमो एरोमेटिक कंपाउंड है, पूरा इस पार्ट में कवर किया जाएगा। Benzene ring and benzene ring के डेरिवेटिव्स है। और यहाँ पे देखिए बर्च रिडक्शन, मतलब यहाँ पे रिएक्शन के नाम भी गिवन है, बर्च रिडक्शन है ना। तो एरोमेटिक रिंग है, बेंजीन रिंग, तो एरोमेटिसिटी लॉस होगी, नॉन एरोमेटिक कंपाउंड बनेगा with the help of Birch reduction, conjugation remove हो जाएगा। Next alkenes, dienes and arynes, इसके अंदर भी देखिए hydroboration, Markovnikov, anti Markovnikov oxidation, वही बात है, डील्स अल्डर रिएक्शन, ये पूरा पार्ट जो है हमने पहले फिफ्थ पॉइंट में कवर किया था। ए सिक्स एंड सेवन पॉइंट भी मैंने अभी आपको बताए। एट नंबर का पॉइंट जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में देखिए यूवी स्पेक्ट्रा है, मोलार एब्सॉर्बिविटी है, यूवी के अंडर के क्वेश्चन रहेंगे। तो कॉन्जुगेशन है तो diene system, enone system, benzyl system के लैम्बडा मैक्स कैलकुलेट करने के रिलेटेड आपका क्या है, यूवी है। नेक्स्ट आप देखोगे आईआर स्पेक्ट्रम भी है, फिंगरप्रिंट रीजन क्या होता है उसके रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इलेवन ट्वेल्व का टॉपिक देखिए, अल्कोहल फिनॉल ईथर में आपको अल्कोहल से, तो अल्कोहल अगर प्राइमरी अल्कोहल है, सेकेंडरी, टर्शरी, तो बॉइलिंग पॉइंट में क्या चेंजेस आएंगे, इस टाइप के क्वेश्चन। और अल्कोहल के रिएक्शन भी आपको यहाँ पे गिवन रहेगी, उसके नॉमेनक्लेचर क्या है वो भी गिवन है। Ether and epoxide, ether and epoxide forming reaction, epoxide कैसे फॉर्म कर सकते हैं, एमसीपीबीए का रोल क्या होता है, डबल बॉन्ड का कन्वर्जन इपॉक्साइड में कैसे होगा, epoxide opening acidic condition, basic condition में कैसे होगी। Next aldehyde and ketone, again it is a twelfth standard question और twelfth standard topic. Aldehyde and ketone, aldehyde के रिएक्शन, कार्बोनिल फंक्शनल ग्रुप के रिएक्शन है, कीटोन है, अल्डिहाइड और कीटोन के रिएक्शन यहाँ पे गिवन है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ट्वेल्थ नंबर का क्या है, फिनॉल। फिनॉल मतलब एरोमेटिक रिंग पे OH ग्रुप होता होगा। फिनॉल के electrophilic aromatic substitution reaction, nitration, chlorination, bromination या फिर सिंपली सल्फोनेशन रिएक्शन, ये पूरे electrophilic aromatic substitution reaction of phenol आपके सिलेबस में इंक्लूड है। Oxidation and reduction reagent of carbonyl compound, मतलब ये रिएजेंट का पार्ट हुआ। ऑक्सीडेशन रिडक्शन, तो कार्बोनिल का ऑक्सीडेशन मतलब बेयर विलेगर ऑक्सीडेशन यहाँ पे गिवन है, बेयर विलेगर ऑक्सीडेशन। अगर कार्बोनिल है तो हाइड्रोकार्बन करना है तो Clemmensen reduction, Wolff Kishner reduction यहाँ पे गिवन है। तो lithium aluminium hydride, sodium borohydride जो कि हाइड्राइड ट्रांसफर रिएजेंट है, जो कि हमारे कार्बोनिल का कंपाउंड, कार्बोनिल का फॉर्मेशन अल्कोहल में कर सकते हैं, वो रिएजेंट भी यहाँ पे इंक्लूड है। कार्बोक्सिलिक एसिड मतलब COOH, कार्बोक्सिलिक एसिड के रिएक्शंस, तो कार्बोक्सिलिक एसिड को हम रिड्यूस करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए BH3 लगेगा, ये पूरे कार्बोक्सिलिक एसिड के रिएक्शन से। उसके नेम रिएक्शन भी यहाँ पे गिवन है कार्बोक्सिलिक एसिड के रिलेटेड, है ना। तो ये पूरा पार्ट आपका जो है सिलेबस में इंक्लूड है। 15 नंबर का पॉइंट यहाँ पे देखिए, carboxylic acid and derivative structure and nomenclature, जैसे कि एसिड क्लोराइड ग्रुप है, ईस्टर है, अमाइड है, अनहाइड्राइड है, तो इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होगी, उसकी रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होगी, acyl chloride is more reactive than aldehyde than ketone than ester, तो ये पूरा पार्ट जो है carboxylic acid and its derivative के अंडर कवर किया जाएगा। Organic compound of compounds of nitrogen, मतलब नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड यहाँ पे इस पूरे 16 नंबर के टॉपिक में गिवन है। इसमें स्टीरियो केमिस्ट्री ऑफ अमाइंस, अमाइन की स्टीरियो केमिस्ट्री मतलब कोई रिएक्शन हो रही है तो अबो द प्लेन से अटैक होगा, बिलो द प्लेन से अटैक होगा, ये पूरा यहाँ पे गिवन है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ऑर्गेनिक कंपाउंड के बाद स्पेक्ट्रोस्कोपी, प्रोटॉन मैग्नेटिक रेजोनेंस मतलब पीएमआर, उसे हम क्या कहेंगे, वन एच एनएमआर, एनएमआर के सिग्नल कितने आएंगे, कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड गिवन है, वन एच एनएमआर के सिग्नल कितने हैं, तो स्पेक्ट्रा यूवी है, आईआर है, पीएमआर है, सीएमआर है, एमएसएम मतलब मास स्पेक्ट्रोमेट्री। सीएमआर का मीनिंग क्या है, C thirteen magnetic resonance, PMR का मीनिंग क्या है, one H NMR, proton magnetic resonance, IR spectroscopy, infrared, UV मतलब UV visible spectroscopy, ultraviolet spectroscopy. Next आप देखोगे नेचुरल प्रोडक्ट का पार्ट, अल्कोलाइड्स, टर्पिनॉइड्स, है ना, अल्कोलाइड्स क्या होते हैं, टर्पिनॉइड्स क्या होते हैं, वो पूरा part structure and synthesis of nicotine, ये पूरा गिवन है। पपेवरिन को हम कैसे सिंथेसाइज कर सकते हैं। Stereochemistry of a reaction, reaction mechanism में स्टीरियो केमिस्ट्री प्रिडिक्ट करने तो addition of halogen on halogen acid chain आप अल्केन मार्कोनिको एंटी मार्कोनिको एडिशन क्या है, S N one S N two reaction में इन्वर्जन कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा या फिर रिटेंशन मिलेगा या फिर रेसिमिक मिक्सचर मिलेगा। ऐसे स्टीरियो केमिस्ट्री रिलेटेड आपका जो पूरा रिएक्शन मैकेनिज्म का पार्ट है वो इंक्लूड है। नेक्स्ट आप देखोगे।
Next 20 number heterocyclic compound. Heterocyclic compound मतलब कार्बन छोड़ के, जैसे कि पायरोल है, पिरिडिन है, इंडोल है, थायोफिन है, इसके रिएक्शन यहाँ पे गिवन हो गए। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन और पिरिडिन, पिरिडिन पे हम न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कर सकते हैं। इसका मतलब पिरिडिन के अगर सेकेंड पोजीशन या फिर फोर्थ पोजीशन पे कोई लिविंग ग्रुप है, कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो लिविंग ग्रुप अगर हमें रिमूव करना है तो एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन भी हो सकते हैं। उसे है हम क्या कहेंगे, एरोमेटिक रिंग पे न्यूक्लियोफाइल ऐड करें, न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, या फिर electrophilic aromatic substitution reaction pyridine पे जनरली नहीं होती, इसीलिए हमें नाइट्रोजन को एनऑक्साइड में कन्वर्ट करना पड़ता है, नाइट्रोजन को रिंग को इलेक्ट्रॉन रिच बनाना पड़ता है। वही सब बातें यहाँ पे होगी और ये डिटेल सिलेबस जो है वो हम यहाँ पे डिस्प्ले कर रहे हैं। लास्ट टॉपिक यहाँ पे देखिए विटामिन एंड हार्मोन्स, ये भी हमारे ऑर्गेनिक का ही पार्ट है, ये भी आपके सिंपली सिलेबस में इंक्लूड है। ये पूरा सिलेबस हमारा क्या है, ऑर्गेनिक है। और कुछ पॉइंट्स यहाँ पे बचे हैं, जैसे कि टर्पिन्स मैंने आपको पहले ही बताया, natural product, alkaloids, terpenoids, amino acid, peptides, protein and nucleic acid. जैसे कि हम एमिनो एसिड की हम बात करें तो प्रोलिन क्या है, एल डोपा क्या है, amine group and acid group within a molecule है तो एमिनो एसिड के बात हो रही है। पेप्टाइड, यहाँ पे पेप्टाइड लिंकेज क्या होते हैं, दो एमिनो एसिड को अगर बाइंड करते हैं तो पेप्टाइड बॉन्ड बनता है, तो एन टर्मिनल से या फिर सी टर्मिनल से उसे ब्रेक कैसे करते हैं, पूरी बातें इसके अंदर होगी। नेक्स्ट क्या है, प्रोटीन से न्यूक्लिक एसिड में, जैसे कि न्यूक्लिक एसिड की हम बात करें डीएनए आरएनए के थोड़े सिंगल स्टैंडर्ड डबल स्टैंडर्ड, उसमें एडिनिन ग्वानिन साइटोसिन थाइमिन होता है, अगर आरएनए है तो यूरासिल से रिप्लेस होता है, वैसी सभी बातें इसमें होगी। नेक्स्ट टर्पिन्स में आप देखिए classification and general method of structure education chemistry, तो यहाँ पे आप देखिए classification and general method of structure of terpenes, terpenes को सिंथेसाइज कैसे कर सकते हैं, सिट्राल का सिंथेसिस यहाँ पे गिवन है, तो ये पूरा पार्ट जो है टर्पिन्स के रिलेटेड है। Next organic synthesis via enolate, मतलब यहाँ पे कार्ब अनाइन केमिस्ट्री की बात हो रही, इनोलेट केमिस्ट्री की बात हो रही, जैसे कि फेवरस की रिएक्शन है, यहाँ पे नाम भी दिया होगा, कीटोइनॉल टैटोमराइजेशन क्या है, मतलब बेस ने अगर प्रोटॉन पिक किया alpha to carbonyl, then generation of carbene, sorry then generation of carbanion और generation of enolate. Enolate chemistry यहाँ पे गिवन है, जैसे कि अल्डोल रिएक्शन में फर्स्ट स्टेप में इनोलेट ही बनेगा, है ना। नेक्स्ट आप देखिए फैट ऑयल एंड डिटर्जेंट, इसके रिलेटेड मतलब नेचुरल प्रोडक्ट का पार्ट है, as well as polymer and photochemistry. तो ये पूरा जो है हमारे ऑर्गेनिक का सिलेबस है। जैसे कि पॉलीमर में देखिए एडिशन पॉलीमराइजेशन, पॉलीमराइजेशन क्या है, को पॉलीमराइजेशन क्या है, चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन क्या है, फ्री रेडिकल से मतलब पीवीसी का जनरेशन करना है, या फिर यहाँ पे आप पॉलीथीन हम प्रिपेयर कर रहे हैं डेंस और लो कॉस्ट पॉलीमर क्या है, वो पूरी बातें इसमें होगी। एडिशन पॉलीमराइजेशन, इनिशिएशन क्या है, प्रोपोगेशन क्या है, चेन टर्मिनेशन क्या है, ये पूरी बातें पॉलीमर में गिवन होगी। तो ये पूरा सिलेबस हमारा क्या था, केमिस्ट्री का सिलेबस था, जो हमारी पीजी के एग्जाम हो रही CUET PG common university entrance test for master, वो 2022 की जो एग्जाम है जो जुलाई के थर्ड वीक में कंडक्ट की जाएगी, ऐसे नोटिफिकेशन आ चुका है। फॉर्म फिलिंग डेट भी अभी चल रही है, तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। जो हमारे अपकमिंग एग्जाम है उसमें आप बहुत ही अच्छी तरीके से रैंक करके अपना जो पोस्ट ग्रेजुएशन करना है अच्छे यूनिवर्सिटीज में कर सकते हो, अच्छे सेंट्रल और अदर पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज में कर सकते हो। कुल मिला के यहाँ पे 43 यूनिवर्सिटीज है, उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी इसी यूट्यूब चैनल पे बनाया है कि कौन से यूनिवर्सिटीज है, जहां उनका वेबसाइट क्या है, डिटेल में मैंने बताया है। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिले, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस, प्रेस करना है ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ठीक है दोस्तों, thank you so much, thank you so much for watching and happy learning.